दोस्तों ये वीडियो के मैंदम से मैंने ट्रेंड फॉल्लिंग स्ट्राटीजी को यूज करके जो भी ट्रेड करूंगा वो ट्रेड का रेजर्ड प्रॉपर लॉजिक की साथ आप लोग की साथ सेयर करनी जा रहा हूँ देखें दोस्तों अगर आपको इंटरेड पे एक decent income generate करना है तो आपको proper strategy पे proper discipline की साथ काम करना पड़ेगा और दोस्तों मैंने ये strategy को खुद बना है और ये basically price action basis पे बहुत आचा काम दे रहा है इसलिए दोस्तों हर दिन मैंने live market पे ये strategy के मदद पे खुद trade कर रहा हूँ और जो भी result आ रहा है वो result आप लोग की साथ screen को repress करके share कर रहा हूँ और दोस्तों हर हपते मैंने उसका P&L statement भी आपके साथ share कर रहा हूँ तो चाली दोस्तों आज का internet trading पे हमारी trade कैसा रहेगा उसके बारे में details पे जानते हैं दोस्तों ये जो दो position आपको दिख रहा है मैंने आपको हमेशा बता रहा हूँ मैंने stability का position लिया था और ये stability का position पे मैंने 127.50 रूपीज के आसपास मैंने ये loss book कर लिया है तो दोस्तों मैंने आपको बता जाता हूँ मैंने ये order कब exit किया था तो दिखें यहाँ पे 9 वज के 16 मिनिट के आसपास मैंने ये order को exit किया था अभी around 1.30 के आसपास timing चल रहा है दोस्तों मैंने मेरी trend following strategy को use करके आज अभी तक कोई भी trade नहीं लिया है क्योंकि अभी तक मैरी rule के इसाफ से मुझे entry नहीं आया है तो दोस्तों मैंने एक बार ये entry ले लेता हूँ जो भी profit या loss आएगा आप लोग के साथ share करूँगा उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि last पे market का moment के साथ था और किसी scenario में मैंने किस type का position बनाया और दोस्तों उसके बाद मैंने last पे आपको आज market का moment के साथ था proper technical analysis करके आप लोग के साथ share करूँगा तो मैंने अभी एक बार wait कर रहा हूँ एक बार मुझे entry आ जाए और जब मैंने exit करूँगा उसके बाद आपको मेरी details share करूँगा दोस्तों अभी timing around 3 o clock हो चुका है तो देखे दोस्तों आज मेरी rule के साथ से मुझे आज entry day trade करने के लिए कोई भी trade setup satisfy नहीं किया इसलिए दोस्तों मैंने आज entry day पे कोई भी trade नहीं बना रहा हूँ दोस्तों हमको हमारी rule को respect देना चाहिए अगर किसी दिन trade नहीं आता है तो हम उसी दिन कोई भी trade नहीं करेंगे और देखे दोस्तों मैं आपको इवगा screen को भी refresh करके बता देता हूँ कि मैंने कोई भी trade नहीं लिया है देखे दोस्तों ये मेरा entry day का position है इस पे आपको कोई भी trade नहीं दिखेगा ये जो भी दोनों trade मैंने लिया था ये basically मैंने activity call के लिया था तो मैंने order book भी share कर देता हूँ देखे order book के अंदर आपको आज का कोई भी trade नहीं दिखेगा ठीके दोस्तों चली एक बार chart pattern analysis करके market आज कैसे move किया था उसका movement के बारे में जान लेते हैं दोस्तों आज market पे ये 13,775 level के आसपास एक strong resistance का level देखने के लिए मिल रहा है तो देखे दोस्तों काल भी ये level के आसपास high बनाया था और आज भी ये level के आसपास market high बना के इसी level से काफी तेजी से हमको selling का pressure देखने के लिए मिला और दोस्तों immediate market ये level से जो support का level था बेसिकली 13,650 level के आसपास तो ये level के आसपास देखे मार्केट पे एक पहुत पड़ा गिराबर fast हापाना और के अंदर हमको देखने के लिए मिला और उसके बाद देखे मार्केट पे धीरे-धेरी recovery होने लगा और ये 13,700 level जो के एक psychological support and resistance level जैसा भीएव कर रहा है ये level के आसपास market काफी time trade करने लगा और इसी level से थोड़ा बहुत selling का pressure भी create कर रहा था लेकिन दोस्तों जब ये level market cross करके उपर की तरफ आया है उसके बाद हमको एक साथ आप मोब देखने के लिए मिला और basically market अभी triple top level के आसपास आखे पहुंच चुका है क्योंकि देखिए ये हो गया हमारा पहला top ये था second top ये हो गया हमारा third top और देखिए ये जो level है ये basically 13,750 level के आसपास आखे ट्रेड कर रहा है तो ये level पे basically psychological resistance level जैसा permission हो रहा है और देखिए दोस्तों अभी market इसी level के आसपास आने के बाद ये जो candlestick pattern form किया है मैंने इसी candlestick pattern के बारे मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों अगर आप ये single candlestick pattern को देखोगे इस single candlestick pattern के इसाब से ये एक spinning top type का pattern form किया है या आप ये pattern को inverted hammer type का pattern भी बोल सकते हो और दोस्तों ये जो pattern है ये भी एक inverted hammer type का pattern form किया है और ये जो pattern है ये ग्रेवस्टोन दोजी type का pattern form किया है तो दोस्तों continuously thin candle पे हमको selling का pattern देखने के लिए मिल रहा था और इसी level से market पे correction भी देखने के लिए मिल रहा है लेकिन दोस्तों एक चीज़ हमको ध्यान पे रखना है ये 13,750 का जो support का label है ये label को अभी तक market cross करके नीचे की तरफ नहीं आया है दोस्तों अगर आज ये label को market cross करके नीचे की तरफ आता है तो दिखें market basically इसी range के अंदर closing देने वाला है लेकिन अगर अभी अभी ये 3 बज़े के आसपास market trade कर रहा है अभी अभी अगर market इसी label को cross करके उपर की तरफ जाएगा तो आराम से market as 13,800 label को जाके touch करेगा और देखें दोस्तों 13,800 label के आसपास आने से पहले हमको ये label के आसपास थोड़ा बहुत resistance label देखने के लिए मिलेगा एक बार ये 13,775 का label cross कर ले फिर 13,800 का label आराम से market अचिब कर लेना चाहिए तो दोस्तों ये बेसिकली आज का market का moment के बारे में मैंने आपको बताया अगर दोस्तों market ये all time high के आसपास आता है तो मंडे को भी हमको एक जबरदस्त buying देखने के लिए मिलेगा लेकिन अगर इसी label के आसपास selling का pressure create होता है और अगर market ये 13,750 range को cross करके नीचे आके closing देता है तो दोस्तों मंडे हमको basically ये level के आसपास market देखने के लिए मिल सकता है फिके दोस्तों ये था आज हमारा market का analysis और देखिए आज हमारा trend following strategy के इसाफ से हमको आज कोई भी trade नहीं आया है मैंने और एक बार refresh भी कर लेता हूँ देखिए अभी कोई भी trade हमको नहीं आया दोस्तों अगर आपको महिना का महिना एक decent income generate करना है तो आपको इस strategy सिखना चाहिए ये strategy simple and safe है तो आप इस पर आरांज से काम कर सकते हो तो इस strategy को सिखने के लिए मैंने already description section पे मेरी वार्ट्सप नमबर सेयर किया है तो वार्ट्सप नमबर के दुरू आप मुझे contact कर सकते हो ये पूरा वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यबाद